गत शुकरवार चंबा के जवाहर नवोधे विद्याले के छातर के रावी नदी में डूप कर मरने के मामला तूर पकरता दिख रहा है इस मामले को लेकर विद्याले प्रबंधन पर लापरवाही के अरोप लग रहे हैं मामले को लेकर विद्याले में पढ़ रहे छात्रों के अभिवावकों और पंचायत स्मीती सुलूनी के सदस्यों का एक डल उपएउक चमबा से मिला छिकायत करताओं का कहना है कि जवाहर नवोदे विद्याले में अविष्था का आलम है और विद्याले में पहले भी छात्रों के रावी नदी में जाने का मामला सामने आया था लेकिन विद्याले प्रबंदन द्वारा मामले पर कोई कारवाई आमल में नहीं लाए गई जिसका परणाम ये हुआ कि एक परिवार ने अपना चिराख खो दिया वहीं इस दोरान अभिभावकों द्वारा स्कूल की अविवस्थाओं के बारे मीडिया को जानकारी दी गई इस दोरान अभिभावकों द्वारा विद्याले में बड़े चात्रों द्वारा छोटे चात्रों की ट्रैगिंग के अरोब भी लगाए अग्वावकों का कहना है कि अगर ऐसे मामलों को देखते हुए जवाहर नवोदे विज्जाले के परधाने चारे को उनके पद से निश्कासित किया जाए योग सिंग गौतम है मैं सुलूनी बलोग का बीडिसी बाइस चेर्मेन हूँ और जिला चंबा का शिकायद नमान कमेट्री के सदस्या भी हूँ आज हमारा उपाइद्यक्त मौदे जी से मिलना का यह उदेशा था कि जो अठाइस दो हजार बीस को जो जो हर नाल नवोदे स्कूल स्रॉल में जो घटना घटी है स्कूली छातर जो है नदी में बेहने सुकी मृत्य हुई है उसके बारे में हम मानिनी जी सी मौदे जी से मिलें और हमारी उन से भी यही मांग रही है कि जो भी इसमें दोशी पाई जाते हैं स्कूल के प्रिंसिपल कर्मचारी उनके उपर जो है सक्त कानूनी कारवाई अमल में लाए जाए और हमें पूरन बिश्वास है कि हमारे मानिनी है जी सी महोदे जी इस पे जो सक्त कानूनी कारवाई करेंगे अगर हमें इसमें लगा कि इसमें कोई सक्त कानूनी कारवाई नहीं हुई तो हमें दूसरा रास्ता अपनाने के लिए भी हम ट्यार रहेंगे मैं रोशनी देवी, हमने भी स्कूल से 2001 में फ्रस टूर की है, तो ऐसा है कि जब हमारा स्कूल उपर होता था, तो तब भी मतलब हम इतने दूसे किलो मेटर स्कूल से चल के आपते थे, और सर होस्टल हमारे कहीं था, तब भी ऐसी के भी गटनाय नहीं गटते थे, सर्थ हमारा कहना यह है कि जो सरी स्कूल के प्रिसिपल सर हैं, वो भी थोड़े मतलब डिलें, मतलब थोड़े सुस्त हैं, और सर जो स्टाफ है, उनको भी मतलब थोड़ा कटरो होना चाहिए, क्योंकि बच्चों को मतलब ऐसी बोले, इस तरह से बात करें, बच्चों के साथ क यह मतपाल करने चाहिए, और बच्चों को अच्छी से सभजाना चाहिए, और सर प्रिस्पल सर को भी मेर ख्याल से तवादला होना चाहिए, क्यूंकि यह बहुत सुस्त लगए है, ना तो बातचीट करते हैं, ना तो ठीक सर हो सकता है कि टीचर भी इस से प्रिस्पल सर से इसमें कमी हैं हमारे स्कूल में जल्द से जल्द पूरी की जाएं। यह दो बड़ा हाथसा हुआ है कि अब यह मतरव दो तीन बच्चे और भी जा सकते थे बीच में पर यह पता निब बचा लिए और उसी टाइम सारन भी बच गया था तो यह तो बगवान की वह एकि बच बच गया एक और बच बच गया और बॉसरी बात यह कि पानी की कमी कि बच्चे नहाने दोने पीछे परली तरफ चले जाते हैं तो इस फ़िए से ही अचानक बाढ़ आ जाती है अचानक पाने शोल जते हैं और सार्व सबसे बड़ी बड़ी तो बात यह कि टीचरों को मतलब बिलकु सक्त होने चाहे और सी,सी टीच टीब कैमरे भी बश्वार क को एक बार सोने को आया है तो वहां पर जो है ब्यवस्ता बिल्कुल कमजोर है और वहां पर हमने यह जो हाथसा हुआ है भी विकास जो लड़का एक्सपायर हुआ है वो केबल अभी की बात नहीं है कि वह पहली बार वहां नदी में नहाने के लिए गए थे या नदी की प्रशाष्न को भी अभी बापकों ने लिखित में दिया है कि यहां पर बच्चों के साफ जो है किस तरह का ब्यवार होता है सबसे बड़ी बात कि परशाष्न जो यहां के डी सी साब हैं वो स्रोल स्कूल के अध्यक्ष है लेकिन हमें निराशा इस बात से है कि अध्यक्ष होने के बाब जूद और उनको जो काफी परिशानिया बच्चों ने बताई थी अभी बाब को ने बताई थी उनके सामने रखी गई लेकिन उसके बाद भी कोई एक्षन नहीं हुआ लेकिन इस से पहले हम लोग चुप थे लेकिन अब हम लोग चुप नहीं रहेंगे क्योंकि एक बच्चक होया है कल को कुछ और हाथसा भी वहाँ हो सकता है और दूसरी बात जो एहम बात है वो मैं आपके समक्स मीडिया के जरिए ये बताना चाहती हूँ कि जवाहर नवोदे स्कूल स्रोल जो है वहाँ पर अंदर ही अंदर नशा जो है वो तीवर गती से बढ़ रहा है लेकिन जब हम इस चीज की बात करते हैं किसी के सामने तो अभी बाबकों से ये पूछा जाता है कि आप हमें प्रूफ दो भई हम लोग कैमरे लगा के जाएंगे वहाँ पर किस तरीके का प्रूफ देना कल जब हम स्रोल स्कूल में थे तो कम से कम 40-50 अभी बाबक वहाँ पर उपस्तित हुए सभी का यही इलजाम था कि बच्चे जो है नशे की लत में पढ़ चुके हैं वहाँ बच्चों का भविश्य कैसा है जब कि जब कोई बच्चा स्लेक्ट ओकर नवोदे स्कूल में जाता है तो हमारे लिए प्रावड की बात होती है लेकिन अब हमें घवराहट हो रही है कि हम उस school में बच्चे को भेजे तो कैसे भेजे, किस की जिम्मेवारी पे वहाँ पर भेजे और हम मांग करते हैं कि कि वहाँ का जो principal है वो तो अपने पदसे इस्टिपबद दे अगर वो school को संभाल नहीं सकते तो वो school की जिम्मेवारी भी ना ले पहले भी कुछ सिकायते आई थी बच्चों की हलांकि मैं भी वहाँ पर गई थी और बच्चों ने चाइल लाइन टीम के साथ मैं भी वहाँ पर गई थी यही के सामने आया था कि जो बड़े बच्चे हैं वो छोटे बच्चों के साथ रैगिंग करते हैं बच्चों को जो समा का प्रयास भी किया कि कोई बच्चा वहां पर बताए लेकिन किसी भी बच्चे ने सामने मुझ खोलने की हिम्मत नहीं की चंबा हलचल मीडिया नेटवर्क रिपोर्ट